Hello friends, JMK education tube में आपका स्वागत है। मैं आपकी होस्ट आकांक्षा नया वीडियो लेकर फिर हाजिर हूँ। इस वीडियो में हम सूक्ष्म शिक्षण की अगली पाठ्य योजना बनाएंगे। हम सूक्ष्म शिक्षण के सभी कौशलों की थ्योरी के और सूक्ष्म शिक्षण के वीडियो बना चुके हैं। कुछ नए वीडियो लेकर आ, निरंतर आ रहे हैं। उसी सीरीज़ में यह अगला वीडियो है जिसमें कि हम विज्ञान विषय पे जड़ प्रकरण पर सूक्ष्म पाठ्य योजना बनाएंगे। यदि आप प्रीवियस वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल के होम पेज पर जाकर देख सकते हैं या वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसे खोलिए, वहाँ पर आपको सूक्ष्म शिक्षण की प्लेलिस्ट मिलेगी। वहाँ से आप सभी कौशलों के थ्योरी के वीडियो और एग्जाम्पल पाठ्य योजना के वीडियो देख सकते हैं। यदि नहीं मिल पा रही है आपको लिंक तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपको कमेंट बॉक्स में ही लिंक दे दूँगी, तो आप प्रीवियस सारे वीडियो देख सकते हैं। आप हमारे हमको हमारे फेसबुक पेज पे फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, जिससे आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिले और आप समय पर उसका लाभ ले सकें। तो चलिए शुरू करते हैं पाठ्य योजना बनाना। सबसे पहले डालना होता है आपको इस तरीके से सूक्ष्म पाठ्य योजना, जैसे कि प्रस्तावना कौशल का है तो यदि आप यहाँ लिखते हैं प्रस्तावना कौशल सूक्ष्म पाठ्य योजना तो यहाँ शिक्षण कौशल डालने की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन मैंने इस तरीके से लिखा हुआ है सूक्ष्म पाठ्य योजना और बाद में कौशल डाला हुआ, तो इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं। फिर आपको बनानी होती है इसी तरीके से बॉक्स में ब्लैक बोर्ड फिलिंग, जिसमें कि हम क्या करते हैं, पहले अपना नाम लिखते हैं। अध्यापक हैं तो लिखेंगे छात्र अध्यापक का नाम, अध्यापिका हैं तो लिखेंगे छात्र अध्यापिका का नाम। शिक्षण कौशल हमारा प्रस्तावना कौशल है, कक्षा हमारी आठ का प्रकरण है, दिनांक जब भी आप प्रेजेंट करें, विषय विज्ञान और जो समय है यानी कितनी अवधि का हमारे पाठ्य योजना रहेगी। जैसे नाम से ही आप समझ रहे हैं, यदि पहले बना चुके तो बहुत अच्छे से जानते होंगे कि सूक्ष्म पाठ्य योजना की अवधि पाँच से दस मिनट के बीच की होती है सभी कौशलों के लिए, और प्रस्तावना कौशल के लिए आदर्श टाइम है पाँच मिनट या ज़्यादा से ज़्यादा छः मिनट। इससे बड़ी प्रस्तावना नहीं होनी चाहिए क्योंकि हमें सारा लेसन भी कंप्लीट करना है। यहाँ तो हम उनको पूर्व ज्ञान से कनेक्ट करके क्वेश्चन पूछ रहे हैं जिससे हम उनका पूर्व ज्ञान चेक कर सकें, जान सकें कि ये टॉपिक के लिए वो तैयार हैं या नहीं, और नए प्रकरण पर पहुंच सके। जाते से हम कक्षा में पढ़ाएंगे नहीं, हमको पहले उनका पूर्व ज्ञान चेक करना होता है और उसके अकॉर्डिंग हम बच्चों को क्लास में पढ़ाते हैं। और प्रकरण जो कि है हमारा विज्ञान विषय का जड़। अब हम प्रस्तावना का प्रस्तुतिकरण करेंगे, जिसके लिए हमको कॉलम बनाना होता है। छात्र अध्यापिका व्यवहार, या आप इसको प्रश्न भी लिख सकते हैं या क्रिया भी लिख सकते हैं। विद्यार्थी व्यवहार या विद्यार्थी क्रिया या विद्यार्थी प्रश्न। और घटक, घटक क्या होता है, जो भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं घटक, जैसे कि हमारी प्रस्तावना के कुछ बाय डिफ़ॉल्ट घटक होते हैं, हर बुक में अलग-अलग होते हैं और उसकी सारणी भी बनानी होती है इस तरीके से। तो जैसे कथनों का, प्रश्नों का, छात्रों के पूर्व ज्ञान से संबंध, तो हमारा पहला घटक क्या हो गया, पूर्व ज्ञान से संबंध। यानी आप उसको यदि ज़्यादा नहीं समझ पा रहे हैं घटक शब्द तो विशेषता समझ सकते हैं, आवश्यकता समझ सकते हैं कि हम ये तथ्य हमारी प्रस्तावना में होना चाहिए।
तो ये सारे उसके घटक हो गए। तो हम इनको पूरा पूरा वहाँ नहीं लिख सकते, तो हम वहाँ उनको नंबरों में लिख देते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। तो हमारा पहला प्रश्न है कि पौधे का वह भाग जो ज़मीन के अंदर रहता है उसे क्या कहते हैं? तो पौधों का वह भाग जो ज़मीन के अंदर रहता है उसे जड़ कहते हैं। तो ये पूर्व ज्ञान से संबंध हो गया और इसी तरीके से हमारा पहला और दूसरा और तीसरा घटक यहाँ इस्तेमाल हो गया। फिर दूसरा प्रश्न है हमारा, जड़ से निकलने वाली अन्य उपभागों को क्या कहते हैं? तो जड़ से निकलने वाले अन्य उपभागों को मुख्य जड़ या जड़ की व मूलिकाएं कहते हैं। फिर जड़ कितने प्रकार की होती है, नाम बताइए। तो जड़ दो प्रकार की होती है, बच्चे बताएंगे तो आपको विद्यार्थी व्यवहार या क्रिया में लिखना है। और आपका पहला, दूसरा घटक और तीसरा घटक इस्तेमाल हुआ यहाँ। फिर आप पूछेंगे जड़ का मुख्य कार्य क्या है, तो भूमि से पानी खींचना है, तो यहाँ पे आपका तीसरा घटक इस्तेमाल हुआ, वो आपको यहाँ मेंशन करना है। फिर फिर आप अगला प्रश्न करेंगे, यदि पौधों की जड़ काट दी जाए तो वो पौधा क्यों सूख जाता है? तो ये हो जाएगा हमारा समस्यात्मक प्रश्न। यहाँ पे दूसरा, तीसरा और पांचवा घटक आपका इस्तेमाल होगा। तो ये पांच प्रश्न हो गए आपके, ये आपको कक्षा में पूछना होता है। ये आपके पूर्व ज्ञान के आधार पर होते हैं प्रस्तावना के प्रश्न, जो कि हमको पाँच मिनट में कंप्लीट करने हैं। जैसा कि आपने यदि सूक्ष्म शिक्षण के बारे में थोड़ा सा भी जान लिया है तो सूक्ष्म शिक्षण के बारे में आप समझ गए होंगे कि हमको हर कौशल की प्रैक्टिस करनी होती है कि हम उसकी छोटी-छोटी पाठ्य योजना बनाएं। आप ही में से कोई पाँच या छः विद्यार्थियों की कृत्रिम कक्षा बना दी जाती है, जिसमें आप अपने सहपाठियों को ही ये सूक्ष्म पाठ्य योजना पढ़ाते हैं और वो फिर आपको प्रतिपुष्टि देते हैं, फीडबैक देते हैं। फिर यदि आपको कि प्रस्तावना में कुछ गलती रहती है तो वो फीडबैक देते हैं, उसके अनुसार आप फिर से पाठ्य योजना बनाते हैं और फिर से पढ़ाते हैं। ये सूक्ष्म शिक्षण का चक्र होता है कि हमने पहले पाठ्य योजना बनाई, फिर उसके बाद हमने उसका प्रस्तुतिकरण किया, फिर हमको फीडबैक मिलता है, फिर फीडबैक के अनुसार हम फिर से पाठ्य योजना बनाते हैं और हम फिर से प्रस्तुतिकरण करते हैं। यदि ज़्यादा और डीपली समझना है तो थ्योरी का वीडियो देखिए, मैंने बता ही दिया आपको वीडियो कहाँ मिलेगा। आपको प्लेलिस्ट सूक्ष्म शिक्षण की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, वहाँ से आप पूरे वीडियोस देख सकते हैं। थ्योरी का वीडियो हमने सूक्ष्म शिक्षण क्या होता है, उसका इतिहास, सारी चीज़ें हमने वहाँ पर मैं पहले वीडियोस में डाल चुके हैं। हर थ्योरी का एक अलग वीडियो है, पूरा हमने विस्तार से समझाया हुआ है। फिर इस तरीके से आपको निरीक्षण तालिका बनानी होती है। निरीक्षण तालिका में आप कौशल घटक लिखते हैं और टैली लिखते हैं कि कितनी बार घटक का इस्तेमाल हुआ। तो हमारा पहला घटक था कथनों व प्रश्नों को छात्रों के पूर्व ज्ञान से जोड़ा गया, तो ये इसका इस्तेमाल जितनी बार होगा, ये तो एग्जाम्पल के लिए बना दिया मैंने। एक बार होता है तो आप एक डंडा बना दें, दो बार होता है तो दो इसी तरीके से यदि पाँच बार होता है तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, और यदि मान लीजिए छः बार होता है तो एक लाइन फिर आप अलग से बना देंगे। ये बारंबारता जो सारणी होती है उसके अकॉर्डिंग आपको बनाना होता है। मैं इसलिए बता दे रही हूँ कि कुछ लोगों को यदि नहीं आती तो उनको आ जाए। फिर है कथनों व प्रश्नों को पाठ एवं उसके उद्देश्य से जोड़ा गया। हमने जो पिछला प्रस्तावना कौशल का वीडियो बनाया था उसमें हमने घटक अलग तरीके से लिखे थे और इसमें कुछ घटक अलग लिखे हैं। तो ये क्या है, अलग अलग राइटर बुक्स में अलग अलग घटक लिखते हैं। तो कुछ लोग क्या कमेंट करके मुझे बता बोल देते थे मैडम ये घटक गलत है। इसलिए मैं आजकल क्या करती हूँ कि हर बुक से हर पाठ्य योजना में कुछ अलग घटक लेके, आश्रय उनका एक ही होता है, शब्दावली अलग अलग होती है, तो जिसमें आपको कन्फ्यूज़न ना हो। और कुछ तो खुद ही भेज देते हैं मैडम ये घटक का इस्तेमाल करके बनाइए, तो मैं उसके अकॉर्डिंग भी बना देती हूँ। लेकिन यहाँ पे मैंने क्या किया है, दो तीन बुक्स हैं मेरे पास, उससे सभी में जैसे इस वाली में अलग घटक लिख लिए, पिछली वाली में थोड़े अलग घटक थे, तो गलत कोई से नहीं है, आश्रय सबका एक ही है, लेकिन शब्दावली अलग अलग है और आप लोगों को समझ में आ पाए इसलिए मैंने यहाँ पे उसको अलग तरीके से लिख लिया है। विचारों व कथनों का श्रृंखलाबद्धता की जो भी प्रश्न है उनमें श्रृंखलाबद्धता, इसके बारे में भी मैंने जो भी प्रीवियस वीडियो था उसमें भी एक्सप्लेन किया है। कुछ लोग कहते हैं मैडम श्रृंखलाबद्धता नहीं थी प्रश्नों में, तो ये जो जिग जैग वे होता है ये उसकी विशेषता होती है, आवश्यकता नहीं होती। यानी एक प्रश्न जहाँ खत्म हुआ वहीं से आपका दूसरा प्रश्न बनना चाहिए, फिर उसका जो आंसर है उससे तीसरा प्रश्न बनना चाहिए। लेकिन ये कभी-कभी हो जाता है, कभी-कभी नहीं भी हो पाता है। तो इसलिए जिसमें नहीं हो पा रहा है जिग जैग वे, वो ऐसा नहीं है कि वो प्रस्तावना गलत है। फिर है पाठ के अनुपयोग अनुरूप उपयुक्त सहायक उपकरणों व साधनों का चयन व प्रयोग, यानी जो भी आपने किया वो जो भी पाठ की चीज़ें थी उनका उपयोग हुआ या नहीं हुआ वो आपको, जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पे कोई भी उसका इस्तेमाल नहीं किया टीएलएम का, तो इसलिए यहाँ पे कुछ नहीं हुआ, नहीं तो आप बारंबारता बना देते। क्या प्रस्तावना की अवधि का विस्तार उपयुक्त था? तो हाँ था। क्या अध्यापक विद्यार्थियों का ध्यान मूल पाठ की ओर आकृष्ट कर सका? तो हाँ कर सका। क्या अध्यापक उत्साहपूर्वक पाठ को प्रस्तुत कर सका? तो हाँ कर सका। इसमें टैली की आवश्यकता नहीं है, इसलिए हाँ या नहीं में उत्तर दे देंगे। फिर उसके बाद आता है पर्यवेक्षक टिप्पणी, जो कि फीडबैक देंगे आपको, उसके अनुसार ही आप पुनः पाठ्य योजना बनाते हैं। तो यहाँ पे उनका फीडबैक और यहाँ पे हस्ताक्षर। यहाँ पे हमारा ये जो प्रस्तावना कौशल का वीडियो समाप्त होता है। कैसा लगा कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अच्छा लगता है लाइक कीजिए, दोस्तों से शेयर कीजिए। यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल का बेल आइकॉन प्रेस करें जिससे आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले और आप समय पर उसका लाभ ले सकें। धन्यवाद। जय हिंद।